और अब बात राजस्थान की करते हैं राजस्थान में बिजली गिरने की वज़े से 20 से जादा लोगों की मौत हुई है जैपुर के आमेर फोर्ट में बने वाच टार पर बिजली गिरनी से 11 लोगों की मौत हो गई और 30 लोग गंभी रूप से घायल हो गए बहुत बड़ा हासा आकाशिय बिजली गिरने की वज़े से 11 लोगों की मौत 30 लोग गंभी रूप से घायल और घायलों में कई की हालत गंभीर बताई जा रही है बिजली गिरने से कोटा में 4 लोगों की मौत हुई है धौलपूर बे भी तीन लोगों की जान जाने की खबर है मुख्यमंत्री अशोग गैलोत ने मृत्कों के परीजनों को पांच-पांच लाग की सहायता राशी देने का ऐलान किया है तो बिजली गिरने की वज़े से बड़ा हासा हुआ है भयावा हालात उस वक्त नजर आए जब बिजली गिरी खास तोर पर आमेर फोट पर क्योंकि उस वक्त यहां पर भारी संख्या में परेटक मौझूद थे अब अब आपको राजस्तान में आकाशी बिजली गिरने से मची तबाही की कुछ एहम तस्वीरें दिखाने जा रहे हैं ये पांच तस्वीरें आपके सामने रहीं देखिए कैसे आस्मान से मौत बनकर गिरी आफट ने पलक छपकते ही 20 लोगों की जान ले ली बिजली गि मौसम का आनंद लेने के लिए भी लोग आमेर फोट पहुँचे हुए थे और उसी वक्त आस्मान से गिरी ये आफट मौके पर रेस्क्यू टीम पहुँची किस तरह से किस तरह से बचाफ कर्मियों ने जिम्मा समाला और बहुत सारे लोगों की जान जल्द से जल्द उन्ह जैपुर में उसकी भी तस्वीरी आपके सामने और जैपुर के आमेर महल में गुद्रत के स्केहर का खौफ़नाक वीडियो सामने आया है आसमान से गिरी इसाफत का ये खौफनाक मंजर कैमरे पर गैद हुआ है ये देखे तस्वीरे आपके सामने रॉंग टेख खड़े कर दरसल जैपूर में मौसम बदलने के बाद काफी संख्या में लोग आमेर की पहाड़ियों पर घूमने पहुंचे थे वैसे भी आमेर फोर्ट जो जैपूर का है वो बहुत बड़ा टूरिस्स पॉर्ट है यहां फोटोग्राफी और सेलफी का सिलसला चल रहा था कि अचानक आकाशिय बिजली गिरी और यहां खड़े लोग बुरी तरह से जलज गए रेस्क्यू टीम ने 35 से जादा लोगों को फोर्ट से नीचे उतारा जो की टावर से नीचे पहाड़ी में गिर गए थे जिया जब आकाशिय बिजली गिरी तो वाश्टार जो था जहां पर तमाम परेटक मौझूद थे वो समभल नहीं पाए और पहाड़ी के नीचे गिर गए जो रेस्क्यू टीम थी उसको रात के अंधेरे में इन लोगों को सही सलामत यहां से निकाल कर अस्पताल पहुँच आपरेशन में भी वहां तक पहुँच पाना मुश्किल हो रहा था रात में काम करने में टीम को डिक्कत आ रही थी लेकिन किसी तरह से रेस्क्यू आपरेशन को रात के अंधेरे में अंजाम दिया गया और तमाम खायलों को समस अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर में भरती कराय इन में कुछ की पहचान हो चुकी है जबकि कुछ की पहचान होना अभी बाकी है